Hi, this is Ajay Anand and welcome to Hindi classes from excelup.com. इस वीडियो में आप नजीर अकबराबादी द्वारा लिखी कविता आदमीनामा के अर्थ को समझेंगे। नजीर अकबराबादी का जन्म 1735 में दिल्ली में हुआ था और बाद में वो आगरा चले गए थे, जहां वो मुगल सम्राट के दरबार में भी रहते थे। नजीर अकबराबादी की खासियत थी कि वे आम बोलचाल की भाषा में अपनी कविताएं लिखते थे और सबसे बड़ी बात थी कि वो बिल्कुल पलक झपकते दो लाइनें लिख दिया करते थे। मान लिया रास्ते में कोई आदमी मिला और उनसे फरमाइश की कि कुछ लिखें किसी खास मुद्दे पर, तो नजीर अकबराबादी फटाफट कोई ना कोई रचना बना लेते थे। और उनकी रचनाओं में जो भाषा की सरलता थी उसके कारण उस जमाने के कई लोग उनकी कविताएं इस्तेमाल करते थे। जैसे फेरी वाले होते थे, कोई चूड़ी बेचने वाला है या फल बेचने वाला है, वो उनकी कविताएं गा गा कर अपना सामान बेचा करता था। जो उस ज़माने की गायिकाएं थी या नर्तकी थी वो उनके कविताओं को इस्तेमाल करती थी, क्योंकि इनकी भाषा बड़ी सरल होती थी, किसी की भी समझ में आसानी से आ जाती थी। तो यह कविता आदमी के बारे में है कि हर कोई <coughs> आदमी होता है। दुनिया में बादशाह है सो है वह भी आदमी, और मुफलिस ओ गदा है सो है वह भी आदमी। मुफलिस का मतलब होता है गरीब और गदा का मतलब होता है भिखारी या फकीर। तो इनका कहना है कि जो बादशाह है, राजा है, वह भी कोई आदमी ही है, और जो रंक है, जो गरीब आदमी है, साधारण आदमी है, वह भी आदमी है। दोनों ही आदमी हैं। जरदार बेनवा है सो है वो भी आदमी। जरदार का मतलब होता है जो दौलतमंद लोग होते हैं, धनी लोग होते हैं। बेनवा का मतलब कमजोर होते हैं। तो कोई रईस हो या गरीब हो, अमीर गरीब हो, दोनों ही आदमी हैं। नियमत जो खा रहा है सो है वह भी आदमी, टुकड़े जो चबा रहा है सो है वो भी आदमी। नियमत मतलब स्वादिष्ट भोजन, अच्छे अच्छे पकवान, अच्छी अच्छी डिशेज, और टुकड़े मतलब जो सिंपल रूखी सूखी रोटी खा रहा है, मतलब अच्छा खाना खा रहा है, वह भी आदमी है, और जो रूखी सूखी रोटी खा रहा है, उससे गुजारा कर रहा है, वह भी आदमी है। किसी में कोई फर्क नहीं है। तो बादशाह हो या गरीब हो, रंक हो, दौलतमंद आदमी हो, फ़कीर आदमी हो, अच्छा भोजन करने वाला हो, साधारण भोजन करने वाला हो, सभी आदमी ही हैं।
आ, मस्जिद भी आदमी ने बनाई है या मियाँ, बनते हैं आदमी ही इमाम और खुतबा ख्वां। जिस किसी ने मस्जिद बनाई है वह भी आदमी है और आदमी ही इमाम बनते हैं, मतलब मस्जिद में जो इमाम होते हैं जो नमाज पढ़वाते हैं, या मंदिर से आप ले पुजारी बनते हैं। खुतबा ख्वां कहते हैं उस व्यक्ति को जो कुरान शरीफ का अर्थ बताने वाला था, मतलब धर्म ग्रंथों की जो विवेचना करता है, जो उसके मर्म को समझाता है, वह भी आदमी है। जो पूजा पाठ कराता है वह भी आदमी है, और पूजा के स्थल जो बनवाता है जैसे मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, चर्च वगैरह जो बनवाता है वह भी आदमी ही है। सभी लोग आदमी हैं। पढ़ते हैं आदमी ही कुरान और नमाजियाँ, और आदमी ही चुराते हैं उनकी जूतियाँ, जो उनको ताड़ता है सो है वह भी आदमी। अब आदमी ही जाते हैं पूजा पाठ करने, इबादत करने, प्रेयर करने, और धर्म ग्रंथ पढ़ते हैं। और कई बारी होता है कि मंदिरों में या मस्जिदों में जब आप पूजा करने जाते हैं और वापस लौटते हैं तो आपको पता चलता है कि आपकी, आपके जूते या आपके चप्पल गायब हो चुके होते हैं। तो इनका कहना है कि जो जूतियां चुराते हैं वह भी आदमी हैं, और उनको ताड़ता है जो उन जूतों की रखवाली करता है। कई बार क्या होता है कि आप चार पांच लोग गए परिवार से या दोस्त गए, तो एक को शायद आप बाहर खड़ा कर दें कि तब तक वो जूतों की रखवाली करे। या कई जगह होता है कि आप जूते एक जगह रखते हैं जहाँ से कूपन आपको मिलता है, तो वहाँ जो रखवाली करता है वह भी इंसान है। तो चुराने वाला भी इंसान है, रखवाली करने वाला भी इंसान है। या आदमी पे जान को वारे है आदमी, या आदमी पे तैग तेग को मारे है आदमी। अब किसी आदमी पे कोई अपनी जान न्यौछावर कर देता है तो जो जान न्यौछावर करने वाला है वह भी आदमी है। और आदमी पे तेग को मारे है, मतलब आदमी पे जो तलवार चलाता है, जो वार करता है, वह भी आदमी है। पगड़ी भी आदमी की उतारे है आदमी। पगड़ी उतारने का मतलब होता है इज्जत उतारना। तो अगर कोई किसी की इज्जत उतार रहा होता है तो इज्जत उतारने वाला भी आदमी ही होता है, उसकी बेइज्जती करने वाला मतलब। चिल्ला के आदमी को पुकारे है आदमी, और सुन के दौड़ता है सो है वो भी आदमी। अब किसी को किसी ने पुकारा, आपने अपने दोस्त को पुकारा तो आप भी आदमी हैं, और आपकी पुकार सुनकर, आपकी आवाज़ सुनकर जो दौड़ के आपके पास आ जाता है वह भी आदमी है। हर कोई आदमी है। अशराफ और कमीने से ले शाह ता वजीर। अशराफ का मतलब शरीफ होता है एक शब्द, और शरीफ का जो बहुवचन होता है, प्लूरल फॉर्म होता है, उसे अशराफ कहते हैं। और कमीने मतलब जो शरीफ नहीं है, जो कमीना है, जो बेईमान है या दुराचारी है।
तो ये दोनों आदमी ही होते हैं। और शाह या वजीर मतलब राजा और उनके मंत्री, वो भी आदमी होते हैं। ये आदमी ही करते हैं सब कार्य दिल पजीर। कार्य मतलब काम होता है, दिल पजीर मतलब दिल को लुभाने वाला। तो कुछ दिल को लुभाने वाले जो काम होते हैं उनको भी कोई ना कोई आदमी ही करता है। या आदमी मुरीद है और आदमी ही पीर। पीर मतलब साधु संत, आ, और मुरीद मतलब उनके जो भक्त होते हैं। तो साधु भी आदमी है और साधु के जो अनुयायी हैं, शिष्य हैं या भक्त हैं, वो भी आदमी है। अच्छा भी आदमी ही कहाता है ए नजीर, और सब में जो बुरा है सो है वो भी आदमी। तो आदमी में से ही कुछ लोग होते हैं जो अच्छा कहलाते हैं, जिन्हें हम अच्छा उनके कर्मों के कारण, उनके व्यवहार के कारण अच्छा मानते हैं। और कुछ आदमी ऐसे होते हैं जिनके कामों के कारण हम उन्हें बुरा मानते हैं। तो सभी लोग आदमी हैं। इस कविता में इतना ही। Thank you.